हिमाचल प्रदेश में मौनसुन्स बरसातों का कहर अभी भी पूरे प्रदेश के अंदर चला हुआ है और प्रदेश में जो भी सुविदाएं सरकार द्वारा दी जानी है और खास करके हमारे विभाग द्वारा लोगनर्मान विभाग द्वारा जो सडकों को खोलने का प्रक्रिया है और खास करके जो एपल सीजन आजकल चला हुआ है उसके लिए भी जो लोगों को और खास करके बागवानों किसानों को जो सुविदाय देने की बात है उसके लिए सरकार बहुत गंभीर है बहुत मजबूती से उसके उपर कार्य कर रही है और आज भी हमने सुभा एक रिव्यू मीटिंग हमारे जितने भी अधिकारी है इंजिनियर्स है पूरे प्रदेश मे उनके साथ एक रिव्यू मीटिंग ऑनलाइन करी है और उनको सक्त निर्देश दिये है कि जल्द से जल्द जो है साड़ी सड़के जो बंद पड़ी है उनको बहाल किया जाए आज भी करीबन करीबन 600 सड़के प्रदेश के अंदर बंद है समय समय पर खोली भी जाती है मगर फिर बंद हो जाती है तो इसमें अगले चार दिन के अंदर जो है तीन दिन के अंदर л.चार सउ साड़े पान सौ सड़के जो है वो प्रदेश के अंदर भागने कहा है कि उनको खोल दिया जाएगा और बाकी भी जो शेश बची है उनको भी जल्त खोलने का प्रयास जो है आदी जो है वो हमने इसको डेपार्टमेंट से उसको प्रिक्योर करने का प्रोसे स्टार्ट कर लिया है उसके लिए मुख्यमंत्री जी का मैं धन्यवाद भी करना चाहूंगा कि उन्हें अडिशनल बजट हमको मशीनरी की जो है वो परचेजिंग के लिए दिया है और हमने ड कमी पेशी लगती है किसी विधानसबाग शेत्र में किसी डिविजन में तो वो हायर करकर मशीनरी को डिप्लॉय करें मगर कोई भी सड़क जो है वो हमारी बंद नहीं रहनी चाहिए यह हमारी एक प्रात्मिक्ता है जिसके उपर हम कारियर लगतार कर रहे हैं मगर क्यूंकि उसकी वज़ा से प्रोब्लम जा रही है कई जगाओं पे नालियों की वज़ा से प्रोब्लम आ रही है इन सब चीजों से हम निपटने का प्रयास कर रहे हैं और मिलकर हम जो है वो अपने क्षेत्र के लोगों को प्रदेश के लोगों को सुविधाय देने का पूरा प्रयास पहले भी किया है और आगे भी करेंगे मैंने खुद अभी 15 अगस्त के कारिकरम के लिए मैं सर्मौर में था उसके बाद हमने सर्मौर जिला के जो भी प्रभावित क्षेत्र है एक वहाँ पे सर्मौरी ताल क्षेत्र है एक आपके नहान के अंदर कई इलाके है जो बहुत जहा और जहाँ जहाँ जो आविशक्ता है उसके अनुसार जो है वो डिपार्टमेंट को निर्देश भी दे रहे हैं और उसके उपर काम भी हो रहा है। अपने विभाग की और से केंदर सरकार का धनेवाद भी करना चाहता हूँ कि हिमाचल प्रदेश को आज एक अच्छी सोगात जो है वो एक ऐसे समय में मिली है जब प्रदेश आपता से गुजर रहा है। और हमारे विभाग को प्रदान मंतरी ग्राम सड़क योजना के तहत जो है 2600 करोड के लगबग जो है ये धनराशी करीबन 2400 से 2500 किलो मीटर सड़कों के अपग्रेडेशन के लिए हिमाचल को दी गई है। ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी उपलब्दी है और पहली बार ऐसा हुआ है कि एक लक्त इतना बड़ा पैकेज जो है वो डिपार्टमेंट को मिला है। जाएगा और कारिया के साथ साथ एक चीज़ पर मैं बहुत ज़्यादा एंफिसिस ले करना चाहता हूँ कि हम इसमें मैंने आज सुबा अपने अधिकारियों को भी ये साफ निर्देश दिये है कि हमने इसमें जो है गुनवक्ता का क्वालिटी का ख्याल रखना है क्योंकि कई जगाओं पर जब हमने ग्राउंड जीरो पर जाकर बहुत जगाओं पर हमने जो है वो रिव्यू लिया क्यों इतना सड़क बैट रही हैं डंगे बैट रहे हैं उसमें जो एक मुख्या कारण पाया गया वो सड़कों में क्रॉस ड्रेनेज और कलवट की कमी होना या कई जगाओं पर क्षेतर के स्थानिया लोगों के दबाव के अंदर जो है कलवट बंद कर दिये जाते हैं जिसकी वज़ा से पानी की नकासी सही रूप से नहीं हो पाती है जिसकी वज़ा से यह डैमेज हो रहा है यह जो हमारा जो यह अपग्रेडेशन का पी एम जेस्वाई क कार्य होगा इसमें मैंने साफ निर्देश अपने अधिकारियों को दिये है कि इसमें हम क्रॉस ड्रेनेज का और कलवट का प्रावदान रखेंगे एक स्पेसिफाइड आपके पर किलो मीटर में दो या तीन कलवट जितने भी लगने हैं उसमें जो ड्रेनेज होनी है उसका खास ख्याल रखा जाए ताकि हमारे जो इग्जिस्टिंग रोड्स है प्रदेश में का जो अभी हमारा सड़कों का जाल है करीबन करीबन 40,000 स्क्वाइर किलो मीटर का है जिसमें से करीबन 22,000 स्क्वाइर किलो मीटर सड़कें प्रधान मंतरीक राम सड़क योजना के अंत structure setup है प्रदेश के अंदर उसको भी मजबूत करना उनको ठीक करना उसको maintain करना और अच्छी quality की road देना ये हमारी प्रात्मिक्ता है इसके लिए जैसा मैंने कहा कि हमारी एक पहले एक scheme होती थी जो हमारी खास करके कलवट को और cross drainage को मजबूत करती थी मैंने खास रूप से ये कहा है कि उस scheme को फिर से हम revive करेंगे और जो अगामी हमारा budget होगा अगामी वित्यवर्ष का उसमें मैं खास रूप से मुखे मंत्री जी से निवेदन करूँगा कि कुछ budget जो है केवल आप cross drainage के लिए और आपके कलवट के लिए दिये जाए ताकि जितने भी आपकी कलवटों की और cross drainage की कमी है उनको हम पूरा करें ताकि सडकों की जो बैठने का परिस्तिती आज बनी हुई है जगा जगा पे आप देख रहे हैं कि पूरी की पूरी सडके नीचे आ रही है उससे जो साथ लगते घर हैं सडकों के साथ वो किस तरीके से प्रभावित हो रहे हैं शिम्ला में जो कहर आपने देखा और पूरे प्रदेश में जो कहर देखा इतने सडकों की घरों की जो लोगों की जान गई है उसमें कहीं न कहीं ये कमिया रही है तो इसको हमें ठीक करना है और इसके लिए हम एक नए तरीके से जो है वो काम करेंगे इसका मैं आपको पूरा विश्वाश दलाना चाहता हूं